नमस्कार। तो सबसे पहले मैं आपका पहला सवाल लेता हूँ, मैरिड लाइफ कैसी। जब मैरिड लाइफ की बात करते हैं तो हमको देखना पड़ता है शुक्र पर्व, बृहस्पति का इन्वॉल्वमेंट, साथ ही साथ विवाह रेखाएं और hriday rekha. जब इन चारों रेखाओं का मैं अनुरूप करता हूं तो पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि ये जो महिला हैं ये इस समय इनकी इक्कीस साल की उम्र है और इनकी जो रेखाएं हैं वो इस बात को बताती हैं कि ये अपने जीवन में बीमार काफ़ी रहने वाली हैं। हो सकता है ये अभी भी काफ़ी रोगों से पीड़ित रहती हों। तो सबसे बड़ी बात यह है कि ये अपने जीवन के अंदर काफ़ी कुछ बीमार रहने वाली हैं, एक बात। दूसरा, जहाँ तक सवाल है इनकी मैरिड लाइफ का, बिल्कुल इनके हाथ से लगता है कि लव मैरिज का योग इनके हाथ के अंतर्गत मौजूद है। तो विवाह के रोग का तो मैंने वैसे बोल दिया, तो रोगी काफ़ी रहने वाली हैं ये, और इनकी hriday rekha काफ़ी टूट करके ज़्यादा चल रही है और बृहस्पति तो अनुकूल है, शुक्र भी है, विवाह भी होगा, परंतु जो सबसे बड़ी समस्या है वो इनके रोग की बड़ी ज़्यादा समस्या है। इसके अलावा थोड़ा सा वैचारिक मतभेद भी इनके हाथ के अंदर मौजूद है। तो यहाँ मैरिड लाइफ इनकी थोड़ा सा वैचारिक मतभेद की रहने वाली है, लव मैरिज के इनके हाथ में योग है, और तो ये तो इनकी मैरिड लाइफ का और लव मैरिज का बताया मैंने। आपने कहा कि जो इसके बाद में इनके ये दूसरा ये हाथ भी मैंने देख लिया है, तो दोनों में ये बात निकल कर के आई, तो वो मैंने मैरिड लाइफ के बारे में बताया। अब आपने कहा इनके कैरियर के बारे में। देखिए, कैरियर के लिए जो सबसे ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट देखी जाती है वो थोड़ा सा यहाँ राइट हैंड से भी लेकर के चला उनका भूतकाल को, तो यहाँ यहाँ वो रेखाएं मौजूद हैं। अभी हालांकि इनकी इक्कीस साल की एज है, ये आज नहीं, इनको कम से कम चार से पाँच साल,
थोड़ा ड्रॉ करके बताओ ऐसे तो
तो यहाँ कुल मिलाकर के चार से पाँच साल बाद, यानी कि Bhagya rekha देखिए आप यहाँ से अनुकूलता से चलती हुई और सूर्य पर्व को जा रही है। तो यहाँ यहाँ Bhagya rekha और ये बिल्कुल अनुकूलता से चलती हुई यहाँ इस प्रकार से सूर्य का इन्वॉल्वमेंट जब हाथ की रेखा के अंदर होता है तो राज्य सरकार से संबंधित नौकरी का रोल भी आता है, और surya parvat पर वो ट्रायंगल और वो रेखाएं और बृहस्पति पर पर एक्स का चिन्ह, तो ये अपने आप में बताता है कि तैयारी यदि करेंगी तो इनके हाथ से सरकारी नौकरी का बहुत ज़्यादा योग है, लेकिन तैयारी करेंगी तब तो इसमें अभी समय लगने वाला है, कम से कम मैं समझता हूँ तीन से चार साल का। तो इनको तैयारी कराइए, आप तैयारी करेंगी तो निश्चित रूप से गवर्नमेंट जॉब आप प्राप्त कर सकती हैं। अगली बात आई स्पिरिचुअल। स्पिरिचुअल के लिए यहाँ केतु स्थान पर बहुत कुछ रेखाएं हैं, यानी कुल मिलाकर आस्था है इनके अंतर्गत, थोड़ा दूसरे हाथ में देखेंगे जाकर के तो यहाँ अभी भक्ति भावना, अपनी अभी ए, साधना, आस्था या ए, कई बार योगा, इस तरह की बातों को देखते हैं तो यहाँ पर दोनों हैंड के अंदर वो चिन्ह मुझे यहाँ केतु स्थान से पूरी तरीके से मौजूद मिले। तो ये सब चीज़ें आगे जाकर के आपके जीवन में केवल आस्था के रूप में रह जाएंगी। ये कोई ऐसा नहीं हो पाएगा पाएगा कि इसके द्वारा कोई आप अपना संसाधन बना सकें या कोई धन का आगमन बना सकें। तो स्पिरिचुअल लाइफ इनकी इस प्रकार की है। चलिए, तो आपका मैरिड लाइफ का बता दिया मैंने और स्वास्थ्य का बता दिया मैंने, और काफ़ी कुछ यहाँ पर रोग से पीड़ित ये पूरा का पूरा स्थान भी है। तो मुझे सबसे ज़्यादा चिंता है आपके इन सभी सवालों से ज़्यादा इनके रोग की, सबसे ज़्यादा इनको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। तो इस बात को लेकर के चलें कि आपकी जो जीवन संगनी आनी है, इनको काफ़ी रोग रहने वाले हैं और इनका आपको काफ़ी अच्छा साथ देना है। उसकी वजह से इनके अंदर चिड़चिड़ाहट भी आएगी। उस चिड़चिड़ाहट को आप अगर समर्थ रूप से सहन कर सकें तो ये आपके लिए बहुत बेहतरीन अर्धांगिनी का काम करेंगी। यहाँ मस्तिष्क रेखा भी बहुत पीड़ित है, तो मैं बता रहा था कि बिल्कुल चिड़चिड़ापन इनके अंदर काफ़ी रहने वाला है, खासतौर से रोगा वो रोग क्षेत्र से वो रेखाएं मिट भी जाती हैं, ऐसा नहीं है वो हमेशा रहती हैं। वर्तमान की स्थिति को मैं बता रहा हूँ। तो ये मैंने इनके सभी सवालों का जवाब दिया और इनके लिए उपाय भी बता देता हूँ। अगर आप ये चाहते हैं कि इनके बिल्कुल ये सब रेखाएं मिट जाए, चिड़चिड़ापन मिट जाए, इनके रोग भी मिट जाए और इनकी और स्पष्ट रूप से हाथ हो जाए, तो ऐसा हो सकता है। और इसके लिए आपको इनसे कहना होगा कि ये देवी कवच, दुर्गा सप्तशती में देवी कवच है, उसको इन्हें नित्य अपनी पूजा के अंदर शामिल करना होगा और उसकी साधना एक सौ आठ दिन के बाद तो असर दिखलाना शुरू करती है और इनको तो बहुत लंबे समय तक करना है। तो अगर ऐसा कर सकती हैं तो सब कुछ विजय प्राप्त कर सकती है। चलिए, इनका उपाय भी बता दिया। अब आता हूँ मैं जेंट्स वाले हाथ में। तो ये देखिए, ये कमल जी का हाथ है और यहाँ पर यहाँ पर मैं बात करूँ, सबसे पहला सवाल मैरिड लाइफ। मैरिड लाइफ आपकी भी वही शुरुआत में यहाँ मैरिड लाइफ, यानी कि आपको कम से कम मैं समझता हूँ सेटिंग करने में, व्यवस्था करने में आपकी इस समय जो उम्र चल रही है वो सत्ताईस की चल रही है, लगभग लगभग पैंतीस वर्ष तक तो आप एक दूसरे के साथ में जुबानी बाल बोलचाल के अंदर रहने वाले, यानी आप में भी अगर hriday rekha को देखता हूँ तो आपकी भी वो पीड़ित है और बृहस्पति पर भी यहाँ सूखा सूखा सा है, तो यहाँ बुद्धि की वो रेखाएं भी नहीं खड़ी हैं जिससे एक बचपना दूर होता है और मैच्योरिटी शुरू होती है। तो आपको मैच्योरिटी के अनुसार चले चलना पड़ेगा, हाथ के अंदर लव मैरिज की जहाँ तक योग की बात करता हूँ, वो तो आपके हाथ के अंदर रेखा है। यहाँ पर एक छोटी सी मछली के रूप में शुरुआत होना और मछली के रूप में आखिर में ख़त्म होना, यानी कुल मिलाकर के आप लव मैरिज की बात करें तो लव मैरिज के योग तो आपके हाथ से भी नज़र आते हैं। टिपिकल लाइफ की बात करते हैं, उधर भी ऐसी ही स्थिति निकली है और आपके हाथ से भी। तो आपको सामंजस्य से बैठाना होगा, आपस में एक दूसरे को अंडरस्टैंडिंग से चलना होगा। यहाँ पर आपकी मस्तिष्क रेखा भी अगर मैं देखूँ तो काफ़ी पीड़ित है, और वो भी थर्टी फाइव तक, यानी पैंतीस वर्ष तक एक दूसरे को आप इनसे करें या किसी से करें, पैंतीस साल तक आपको जीवन की सच्चाई समझने में समय लग जाएगा। तो ये आपकी तरफ से और उनकी तरफ से भी पीड़ित रूप से ये व्यवस्थाएं निकली हैं। तो चलिए, ये आपकी मैरिड लाइफ के बारे में मैंने बताया। आपने कहा कैरियर या गवर्नमेंट जॉब, तो चलिए मैं कैरियर के लिए देखता हूँ। कैरियर के लिए ये बेहतरीन रेखा आपके पास, और यहाँ Bhagya rekha आपकी गई, दूर स्थान से संबंध मिला और आगे जाकर के सही चली गई। लेकिन जो surya parvat पर जो रेखाएं मुझे चाहिए वो surya parvat एक Bhagya rekha ये भी है आपके पास में, तो ये थर्टी फाइव के पास हो सकता है आप अपनी जॉब चेंज कर दें और दूसरे स्तर के में ट्रांसफ़र करके दूसरे स्थान से जॉब करने लगें। तो यहाँ इस प्रकार का साथ ही साथ surya parvat पर वो रेखा नहीं मिली जिसको मैं गवर्नमेंट जॉब की रेखा कहता हूँ, और ना ही मुझे वो एक्स त्रिकोण जो या बहुत अच्छे पॉइंट जो बृहस्पति पर्व पर होते हैं वो भी मिले। साथ ही साथ मस्तिष्क रेखा ने भी अच्छा रोल नहीं किया। तो कुल मिलाकर के बेहतरीन आपका कैरियर है और मुझे लगता है वो प्राइवेट सेक्टर से है। तो प्राइवेट सेक्टर से यहाँ मुझको ज़्यादा बेहतरीन योग लगते हैं, सरकारी नौकरी का मुझको यहाँ पर योग नहीं लगता है। तो ये मैंने आपका दूसरे सवाल का बात की। आइए स्पिरिचुअल लाइफ की बात कर लें। स्पिरिचुअल लाइफ, भगवान के प्रति आस्था होना एक अलग बात है, लेकिन स्पिरिचुअल के आसपास आप कहीं पर भी नहीं हैं। यानी कि ईश्वर में आस्था है, पूजा पाठ करते हैं, भगवान को मानते हैं, लेकिन इतना आपके पास समय नहीं है कि आप साधना में बैठें। एक बात। दूसरी बात, जब सत्ताईस की एज है तो यहाँ पर अभी वो स्पिरिचुअल वाली रेखाएं भी नहीं बनी है। हो सकता है आने वाले भविष्य में बन जाए जब एज का फैक्टर आए। तो यहाँ थोड़ा सा इस बात को सोच करके चलना होगा कि अभी तो आप अपने टारगेट के लिए लगे रहिए और अच्छे सेक्टर में आप जॉब पाएंगे, अच्छी खासी तनख्वाह आप पाएंगे, जिससे अपने जीवन को संचालन कर सकेंगे। वो रेखाएं आपके हाथ के अंदर यहाँ पर मौजूद हैं। तो आपकी मैरिड लाइफ के बारे में मैंने बता दिया।
कैसी रहने वाली है, दोनों के हाथ से लव मैरिज का योग लगा, कैरियर का बता दिया, किसको गवर्नमेंट के जॉब के चांस हैं किसको नहीं है, स्पिरिचुअल लाइफ के बारे में बता दिया। आपकी मस्तिष्क रेखा पैंतीस के बाद बहुत बेहतरीन तरीके से काम करेगी, अपने योजनाओं के अंतर्गत बहुत कुछ आप प्राप्त कर पाएंगे। तो ये सब चीज़ें मैंने बताया आपके हाथ के द्वारा। अब मैं बताऊं, आपने कहा कि दोनों की रेखाएं काफ़ी मिलती हैं, इसका क्या मतलब है? अरे सर, दोनों की रेखाएं बिल्कुल भी नहीं मिलती। ये आपके देखने का पैमाना है कि आपको ऐसा लगता है। यहाँ तो बहुत सारी ऐसी रेखाएं हैं पूरे हाथ के अंदर जो बिल्कुल मेरे अनु अगर पैमाने से मैं पढ़ूंगा तो वो बिल्कुल के एकदम अलग से अलग हो जाएंगी। आपकी मस्तिष्क रेखा की शुरुआत बहुत ख़राब है, या उस लड़की की पूरी मस्तिष्क रेखा पे ज़्यादा डीप टाइप में चलती वाली रेखाएं हैं। आपकी hriday rekha थोड़ी दूर तक ऐसी चलती है। लड़की को बहुत ज़्यादा बीमारी के लिए hriday rekha से दिखलाई पड़ता है, उसको नीचे का केतु स्थान बहुत ज़्यादा पीड़ित है, वो वर्तमान में ही इतनी बीमार है। आप सिर्फ मानसिक रूप से थोड़ा अपने आप को टेंशनाइज मानते हैं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, सारी की सारी रेखाएं आप दोनों की बिल्कुल अलग अलग रूप से विराजमान हैं। आपके लिए उपाय मैं बताऊंगा, यदि आप ये चाहते हैं कि जो ये चाहते हैं कि अपने जीवन में आपकी तरक्की बनी रहे और आपका वैवाहिक जीवन सुखी भी हो, ये सब चीज़ें चाहते हैं तो आप देखिए, एक तो यहाँ बेहतरीन सा पुखराज पहनिए, एक बेहतरीन सा पुखराज आप अपनी इस उंगली के अंदर धारण कर लीजिए। यहाँ एक बेहतरीन सा पुखराज पहनेंगे, जॉब भी अच्छी तरीके से मिलेगी, साथ ही साथ वैवाहिक जीवन भी सुख रहेगा, मानसिक क्रोध भी कमाएगा और सही निर्णय लेकर के तरक्की भी प्राप्त करेंगे। तो आपके लिए एक तो पुखराज पहन लीजिए। साथ ही साथ
दोनों की शादी होगी या नहीं?
तो आपने कहा दोनों की शादी के लिए, देखिए शादी तो मैंने बता दिया दोनों के हाथ के अंदर लव मैरिज का योग है। अब दोनों की शादी एक दूसरे से हो ऐसा शास्त्र मैंने कोई नहीं पढ़ा, क्योंकि हमने तो गुण गुण कि आपकी किससे शादी होगी, आपकी जिससे शादी होगी या नहीं होगी, अगर वो सामने भी हाथ होगा तो भी ये नहीं बता सकते कि आपकी शादी, क्योंकि गुण मिलान करने के लिए हमारे पास जन्म पत्री आती हैं, हम तो उनके द्वारा ये बता देते हैं कि इन दोनों को का वैवाहिक जीवन, अगर इन दोनों की इन दोनों से शादी होगी तो इनके वैवाहिक जीवन में इनको तलाक का सामना तो नहीं करना पड़ेगा, इनको झगड़े झंझटों के साथ में इन दोनों से ये बच्चे भी पैदा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, या तो ये बहुत सारी चीज़ें जन्म पत्रियों के गुण मिलान में आती हैं।
आपकी होगी या नहीं होगी?
तो अगर आप ऐसा चाहेंगे तो वो हम कर देंगे। तो कुल मिलाकर के ये कुछ पता नहीं लगता कि किसकी शादी किसके साथ में होगी। उपाय स्वरूप मैंने आपको एक पुखराज बताया है। साथ ही साथ अपनी इस पूजा के साधना के अंदर आप यदि और तरक्की चाहते हैं तो बहुत साधारण सी पूजा है, रोजाना हनुमान अष्टक करिए और रुद्राष्टकम पढ़िए और तरक्की प्राप्त करिए। तो मैंने सभी सवालों का जवाब दे दिया है आपको। नमस्कार।